नवाश्कार हे विधाता दाओ दाओ मोदेर गौरब दाबो गुरुदेव ने कभी ये कामना छात्र छात्राओं के उज्वल भविष्य के लिए की थी आज विश्व भारती के गवरों मैं सौ वर्ष पर मेरी तरह पुरा देश इस महान संस्तान के लिए यही कामना करता है हे विधाता दाओ दाओ मोदे गौरब दाओ पस्टिम मंगाल के गवरनर सी जगदिप धनकर जी केंद्रिय शिक्षामंत्री डॉक्तर रमेश पोखरियाल निशंग जी वाई चांसेलर प्राफ़सर विद्यूत चक्रबरती जी प्राफेसर्स रजिष्टार विश्व भारती के सभी शिक्षगण छात्र छात्राएं अलूमनाई देवी और सज्जनों विश्व भारती इस विश्व विद्याले के सौब वर्ष होना प्रतेग भारतवासी के लिए बहुत ही गर्व की बात है मेरे लिए भी ये बहुत सुखद है कि आज के दिन इस तपो भुमिका पुन्यस मरन करने का आउसर मिल रहा है साथियों विश्व भारती की सो वर्ष की यात्रा बहुत विशेश है विश्व भारती मा भारती के लिए गुरुदेव के चिंतन, दर्षन और परिश्रम का एक साकार अवतार है भारत के लिए गुरुदेव ने जो स्वप्न देखा था उस स्वप्न को मुर्त रूप देने के लिए देश को निरंतर उर्जा देने वाला ये एक तरह से आराध्य स्थल है अनेको विश्व प्रतिष्थित, गितकार, संगीतकार, कलाकार, सहित्यकार, अर्थसास्त्री, समाजसास्त्री, वैज्यानिक अनेक विद्प्रतिभाय देने वाली विश्व भारती नूतन भारत के निर्मान के लिए नीत नए प्रयास करती रही है इस सहुस्था को इस उंचाई पर पहुँचेने वाले प्रत्य व्यक्ति को मैं आदर पुर्वक नमन करता हूं, उनका अभिनन्दन करता हूं मुझे खुशी है कि विश्व भारती, स्री निकेतन और शांती निकेतर निरंतर उन लक्षों की प्राप्ति का प्रयास कर रहे हैं जो गुरुदेव ने तय किये थे विश्व भारती इसके द्वारा अनेकों गावों में विकास के काम एक प्रकार से ग्रामों दय का काम तो हमेशा से प्रसंशनिय रहे हैं आपने 2015 में जिस योग डिपार्टमेंट को शुरू किया था उसकी भी लोगपुरियता तेजी से बढ़ रही हैं प्रकृती के साथ मिलकर अध्यान और जीवन दोनों का साक्षात उधारण आपका विश्व विद्यालय परीसर है आपको भी यह देखकर खुशी होती होगी कि हमारा देश विश्व भारती से निकले संदेश को पूरे विश्व तक पहुंचा रहा है भारत आज इंटरनेश्टल सोलार एलाइंस के माध्यम से परियावरन समरक्षन के विश्व में विश्व के अंदर एक बहुत बड़ी एहम भूमी का निभा रहा है भारत आज पूरे विश्व में इकलोता बड़ा देश है जो पैरिश एकोर्ड के परियावरन के लक्षों को प्राप्त करने के लिए सही मार्ग पर तेज गती से आगे बढ़ रहा है साथियों आज जब हम विश्व भारती विश्व विद्याले के सो वर्स मना रहे हैं उन परिस्थित्यों को भी याद करना आवशक है जो इसकी स्थापना का आधार बनी थी इस परिस्थित्यां सिर्फ अंग्रेजों की गुलामी से ही उपजी हो ऐसा नहीं था इसके पीछे सेंकडों वर्सों का अनुभाव था सेंकडों वर्सों तक चले आंदोलनों की पुरुष्ट भूमी थी आज आप विद्वजनों के बीच मैं इसके विशेश चर्चा इसलिए कर रहा हूँ कि इन बातों पर बहुत कम बात हुई है बहुत कम ध्यान दिया गया है इसकी चर्चा इसलिए भी आवशक है क्योंकि सीधे सीधे भारत के स्वतंतरता आंदोलन और विश्व भारती के लक्षों से जुड़ी है साथियों जब हम स्वतंतरता संग्राम की बात करते हैं तो हमारे मन में सीधे उन्वीच्वी और विश्वी सदी का विचार आता है लेकिन ये भी एक कत्य है कि इन आंदोलनों की नीव बहुत पहले रखी गई थी भारत की आजहादी के आंदोलन को सद्यों पहले से चले आ रहे अनेक आंदोलनों से उर्जा मिली थी भारत की आध्यात्मिक और सांस्कूर्तिक एक्ता को भक्ति आंदोलन ने मजबूत करने का काम किया था भक्ति यूग में हिंदुस्तान के हर छेत्र हर इलाके पूर पस्चि मुत्तर दक्षिन हर दिशा में हमारे संतों ने महंतों ने आचारियों ने देश की चेत्रा को जागरू रखने का अभीरत अभीराम प्रयास किया अगर दक्षिन की बात करें तो मदवाचारिय, निम्बकाचारिय, वलभाचारिय, रामानुजाचारिय हुए अगर पस्चि म की तरब नजर करें तो मेरा भाई, हेकना, तुकाराम, रामदास, नर्सी महता अगर उत्तर की तरब नजर करें तो संतरामानन, कबीरदास, गोस्वामी तुलसी दास, सुर्दास, गुरु नानक देव, संतर रहिदास, अन गिनत महापुरुष पुर्व की अगर देखें, इतने सारे नाम है, चैतन्य महाप्रबु और स्रिमत संकरदेव जैसे संतों के विचारों से समाज को उर्जा मिलती रही, भक्ति काल के इसी खंड में, रजखान, सुर्दास, मलिक महमज जायसी, केशवदास, विध्यापती, नजाने कितने महान व्यक्तित् कितने महान व्यक्तित्व हुए, जिनोंने अपनी रचनाओं के ओ, और रचनाओं से समाज को सुधारने का भी, आगे बढ़ने का गी, और प्रगति का मार्ग दिखाया, भक्ति काल में इन पुन्य आत्माओं ने, जन जन के भीतर, एकता के साथ खड़े होने का जजबा पै इसके कारण ये आंदोलन हर ख्षेत्रिय सिमा से बहार निकल कर भारत के कौने कौने में पहुचा, हर पंत, हर वर्ग, हर जाती के लोग, बक्ति के अधिश्ठान पर स्वाभिमान और सांस्कृतिक दरोर के लिए खड़े हो गए बक्ति आंदोलन का वो डोर और बक्ति आंदोलन वो डोर थी जिसने सदियों से संगर्शरत भारत को सामोहित चेतना और आत्म विश्वात से भर दिया साथियों भक्ति का ये विशाय तब तक आगे नहीं बढ़ सकता जब तक महान काली भक्त श्री रामकृष्ण परमहुत जी की चर्चान आखो वो महान संत जिनके कारण भारत को स्वामी विवेकानन मिले स्वामी विवेकानन भक्ति ज्ञान और कर्म तीनों को अपने में समाये हुए थे उन्होंने भक्ति का दायरा बढ़ाते हुए हर व्यक्ति में दिवेता को देखना शुरू किया उन्होंने व्यक्ति और संस्थान के निर्मान पर बल देते हुए कर्म को भी अभ्यवक्ति दी प्रेर्णा दी साथियों भक्ति आंदोलन के सैंक्डो वर्सों के कालखंड के साथ साथ देश में कर्म आंदोलन भी चला सद्यों से भारत के लोग गुलामी और सामराज जवाद से लड़ रहे थे चाहे वो चत्रपती सिवाजी महराज हो महरना प्रताब हो जासी की रानी लक्ष्मिबाई हो कित्तूर की रानी चेन्यमा हो या फिर भगवान विर्षा मुंडा का ससस्त संग्राम हो अन्याय और सोशन के विरुद्ध सामान्य नागरिकों के तब त्याग और तरपन की कर्म कठोर साधना अपने चरम पर थी ये भविश्य में हमारे स्वतंत्रता संग्राम की बहुत बड़ी प्रेणा बनी साथियों जब भक्ति और कर्म की धाराएं पूर्बहार थी तो उसके साथ साथ ज्यान की सरीता का ये नूतन त्रिमेनी संगम आजादी के आंदोलन की चेतना बन गया था आजादी की ललक में भाव भक्ति की प्रेणा भरपूर थी समय की मांग थी कि ज्यान के अधिस्थान पर आजादी की जंग जितने के लिए बैचारिक आंदोलन भी खड़ा किया जा है और साथ ही उजवल भावी भारत के निर्मान के लिए नई पीड़ी को तैयार भी किया जा है और हम में बहुत बड़ी और इसमें बहुत बड़ी भूमी का निभाई उस समय स्थापित हुई कई प्रतिस्थित सिक्षण समस्थानों ने विश्व भारती युनिवर्सिटी हो बनारद हिंदू विश्व बिद्यालय हो अलिगर्ड मिर्श्लिव युनिवर्सिटी हो National College जो आजकल लहोर में हैं, मैसूर उनिवर्सिटी हो, त्रीची नेशनल कॉलेज हो, मात्मा गांदी काशी विद्ध्यापीट हो, गुजराद विद्ध्यापीट हो, विलिंग्डन कॉलेज हो, जामिया मिलिय इसमालिया हो, लखनो उनिवर्सिटी हो, पत्ना उनिवर्सिटी हो दिल्ली विश्व विध्यालय हो आंद्र उनिवर्सिटी हो अन्ना मलाई उनिवर्सिटी हो ऐसे अनय एक संस्थान कि उसी एक कालगंड में देशन स्थापिद हुए इन उनिवर्सिटीज में भारत की एक बिलकुल नई विद्वत्ता का विकास हुआ इन सिक्षन संस्थाव ने भारत की आजादी के लिए चल रहे बैचारीक आंदोलन को नई उर्जा दी नई दिशा दी नई उंचाई दी बक्ती आंदोलन से हम एक जुड हुए ज्यान आंदोलन ने बहुदिक मजबूती दी और कर्मा आंदोलन ने हमें अपने हक के लिए लड़ाई का हौसला और साहस दिया सेंक्रो वर्षों के कालखन में चले ये आंदोलन त्याग, तपस्या और तरपन की अनूठी मिसाल बन गए थे इन आंदोलनों से प्रभावित होकर हजारों लोग आजादी की लड़ाई के बलिदान देने के लिए उस आजादी में बलिदान देने के लिए एक के बाद एक आगे आते रहे साथियों ज्यान के इस आंदोलन को गुरुदेव द्वारा स्थापित विश्व भारती विश्व विद्याले ने नई उर्जा दी थी गुरुदेव ने जिस तरह भारत की संस्कृति से जोडते हुए अपनी परंपराओं से जोडते हुए विश्व भारती को जो स्वरूप दिया उसने राष्ट्रबात की एक मजबूत पहचान देश के सामने रखी साथ साथ उन्होंने विश्व बंदूत्व पर भी उतना ही जोड दिया साथियों वेद से विवेकानन तक भारत के चिंतन की धारा गुरुदेव के राष्ट्रवात के चिंतन में भी मुखर थी और ये धारा अंतर मुखी नहीं थी वो भारत को विश्व के अन्य देशों से अलग रखने वाली नहीं थी उनका वीजन था कि जो भारत में सर्वस्षेष्ट है उससे विश्व को भी लाभ हो और दुनिया में अच्छा है भारत उससे भी सीखे आपके विश्व विद्यले का नाम ही देखिये विश्व भारती मा भारती और विश्व के साथ समनवय गुरुदेव सर्वस समावेशी और सर्वस परसी सह अस्तित्व और सहयोग के माध्यम से मानव कल्यान के ब्रहद लक्ष को लेकर चल रहे से विश्व भारती के लिए गुरुदेव का यही विजन आत्म निर्भर भारत का भी सार है आत्म निर्भर भारत अभ्यान भी विश्व कल्यान के लिए भारत के कल्यान का मार्ग है यह अभ्यान भारत को ससक्त करने का अभ्यान है भारत की समुरुद्धी से विश्व में समुरुद्धी लाने का अभ्यान है इत्याद गवा है कि एक सशक्त और आत्मनिर भर भारत ने हमेशा पूरे विश्व समुदाय का भला किया है हमारा विकास एकांकी नहीं बल्कि वैश्वीक समगर और इतना ही नहीं हमारे रगों में जो भरा हुआ है सरवे भवन्तु सुखिन का है भारती और विश्व का एसमन आप से बहतर कौन जानता है गुरुदेव ने हमें स्वदेशी समाज का संकल पर दिया था वो हमारे गामों को हमारी कृशी को आत्मनिर्भर देखना चाहते थे वो बानिज्य और व्यापार को आत्मनिर्भर देखना चाहते थे वो आर्ट और लिट्रेचर को आत्म निर्भर देखना चाहते थे उन्होंने आत्म निर्भरता के लक्ष को प्राप्त करने के लिए आत्म शक्ति की बात कही थी आत्म शक्ति की उर्जा से राष्ट निर्मान को लेकर उन्होंने जो बात कही थी वो आज भी उतनी ही एहम है। उन्होंने कहा था, राष्ट का निर्मान एक तरह से अपनी आत्मा की प्राप्ति का ही विस्तार है। जब आप अपने विचारों से, अपने कारियों से, अपने कर्तम्यों के निर्वहन से देश का निर्मान करते हैं, तो आपको देश की आत्मा से ही अपनी आत्मा नजर आने लगती है। साथियों, भारत की आत्मा, भारत की आत्म निर्वरता और भारत का आत्म सम्मान एक दूसरे से जुड़े हुए है। भारत के आत्म सम्मान की रक्षा के लिए तो बंगाल की पीडियों ने खुद को खपा दिया था। याद कीजिए, खुदराम बोश को सिर्फ अठारा साल की उम्र में फासी चर गए। प्रफुल चाकी, उन्नीस वर्स की आयूमें सहुध हो गए। बीना दास, जिनोंने मंगलाल की अगनी कन्या की रूप में जाना जाता है। सिर्फ 21 साल की उमर में जेल बेज दी गई थी। पृतिलता बेडुडार ने सिर्फ 21 वर्स की आयूमें अपना जीवन लियोचावर कर दिया था। ऐसे अंगिनत लोग है। शाय जिन के नाम इतियास में भी दर्ज नहीं होपर। इन सभी ने देश के आत्म सम्मान के लिए हस्ते हस्ते मृत्य को गले लगा दिया। आज इनी से प्रेना लेकर हमें आत्म निर्भर भारत के लिए जीना है। इस संकल्म को पूरा करना है। साथियों भारत को मजबूत और आत्म निर्भर बनाने में आपका हर योगदान पूरे विश्व को एक बहतर स्थान बनाएगा। वर्ष 2022 में देश की स्वतंत्रता के 75 वर्ष पूरे होने जा रहे है। विश्व भारती की स्थापना के 27 वर्ष बाद भारत आजाद हो गया था। अपसे 27 वर्ष बाद भारत अपनी आजादी के 100 वर्ष का परव मनाएगा। हमें नए लक्ष घड़ने होंगे। नई उर्जा जुटानी होगी। नए तरीके से अपनी यात्रा शुरू करनी होगी। और इस यात्रा में हमारा मारदरशन कोई और नहीं बल्कि गुरुदेव की ही बाते करेंगी। उनके विचार करेंगे। और जब प्रेणना होती है। संकल्प होता है तो लक्ष भी अपने आप मिल जाते हैं। विश्व भारती की ही बात करूँ। तो इस वर्स यहां यहां सी पोष मेले का आयोजन नहीं हो सका है। सो वर्स की यात्रा में तीसरी बार ऐसा हुआ है। इस महामारी ने हमें इसी मुल्ले को समझाया है। वोकल पर लोकल। पोष मेले के साथ तो इन मंत्र हमेशा से जुड़ा रहा है। महामारी की वज़े से इस मेले में जो कलाकार आते थे जो हैंडिकाप वाले साथ ही आते थे वो नहीं आ पाए। जब हम आत्म सम्मान की बात कर रहे हैं, आत्म निर्भरता की बात कर रहे हैं, तो सब से पहले मेरा एक आगरव पर आप सब मेरी मदर कीजिए, मेरा काम दीजिए। बिश्व भारती के छात्र छात्राएं, पोश मेले में आने वाले आर्टिस्टों से संपर करें, उनके उत्पादकों बारव में जानकारी खटा करें। और इन गरीब कलाकारों की कलाकृतियां ओनलाइन कैसे बिख सकती हैं, सोच्यल मीडिया की इसमें क्या मदद की जा सकती हैं, इसे देखें, इस पर काम करें। इतना ही नहीं, बविश्य में भी स्थानी आर्टिस्ट, हैंडिकाप, इस प्रकार्जय जो साती अपने उत्पात, विश्व बाजार तक ले जा सकें, इसके लिए भी उन्हें सिखाईए, उनके लिए मार्ग बनाईए। इस तरह के अनेक प्रयासों से ही देश आत्म निर्भर बनेगा, हम गुर्देव के सप्रों को पूरा कर पाएंगे। आपको गुर्देव का सबसे प्रेणादाई मंत्र भी यादी है। जोदित और डाक्षूने के उना आशे, तो अधे एकला चलो रहे। कोई भी साथ ना आए, अपने लक्ष के प्राप्ति के लिए अगर अकेले भी चलना पड़े, तो जरूर चलिए। साथियों, गुर्देव कहते थे, बिना संगीत और कला के राष्ट अपनी अभीवक्ति के वास्त्विक्त सक्ति खो देता है। और उसके नागरिकों का उत्कृष्ट बाहर नहीं आ पाता है। गुर्देव ने हमारी समरुद्य सांस्कृतिक विरासत्य समरक्षन, पोशन और विस्तार को बहार महत्वपण माना था। यदि हम उस समय के बंगाल को देखें, तो एक और अध्भूत बात नजराती है। जब हर तरफ आज़ादिक आंदोलन उफान परता था, तब बंगाल उस आंदोलन को दिशात देने के साथ ही संस्कृति का पोशत भी बन कर खड़ा था। बंगाल में हर तरप संस्कृति, साहीत्य, संगीत्य अनुभूति भी एक तरह से आज़ादी के आंदोलन को शक्ति प्रदाल कर रही थी। साथियों, गुरुदेव ने दस्व को पहले ही बविश्मानी की थी। और बविश्मानी क्याती उन्हें कहतां। ओरे नोतन जुगेर भोरे। दिशने शोमय कारिय भृथा, शोमय विचार कोरे। ओरे नुतन जुगेर भोरे। एशो ग्यानी, हैशो कर्मी, नाशो भरतो लाजे। बीरो धोर में पुन्नो कौर में विश्वे दुदय राजो है गुरुदेव के इस उप्देश को इस उद्गोश को साकार करने की जिम्यदारी हम सभी की है साथियों गुरुदेव ने विश्व भारति की स्थापना सिर्फ पढ़ाई के कैंद्र के रूप में नहीं की थी वो इसे सीट अफ लर्निंग सिखने के लिए पवित्र स्थान के तौर पर देखते थी पढ़ाई और सिखना दोनों के बीच का जो भेद है उसे गुरुदेव के सिर्फ एक वाक्ते से समझा जा सकता है उन्होंने कहा था मुझे याद नहीं है कि मुझे क्या पढ़ाया गया था मुझे सिर्फ वही याद है जो मैंने सीखा है इसे और विस्तार देते हुए गुरुदेव टैगोर ने कहा था सबसे बड़ी सिख्षा वही है जो हमें न सिर्फ जानकारी दे बलकि हमें सब के साथ जीना सिखा था उनका पूरी दुनिया के लिए संदेश था कि हमें नौलेज को एरियाज में लिमीट्स में बांधने की कोशिश नहीं करनी चाहिए उन्होंने यजुरुदे के मंत्र को विश्व भारति का मंत्र बनाया यत्र विश्वम भवत्तेक निड़म जहां पूरा विश्व एक नीड बन जाए गोंसला बन जाए वो स्थान जहां नीत नए अनुसंदान हो वो स्थान जहां सब साथ मिलकर आगे बड़े और जैसे अभी हमारे शिक्षा मंत्री विश्व स्थार से कह रहे थे गुरुदेव कहते थे चित्तो जेथा भयव सुन्नो चित्तो जेथा भय सुन्नो उच्चो जेथा शीर क्यान जेथा मुक्तो जानी हम एक ऐसी व्यवस्ता खड़ी करे जहां हमारे मन में कोई डर ना हो हमारा सर उंचा हो और ज्यान बंदनों से मुक्त हो आज देश राष्ट्रिय शिक्षानीती के माद्यम से इस उद्देश को पूरा करने का भी प्रयास कर रहा है इस शिक्षा निती को लागू करने में विश्व भारती की बड़ी भूमी का है। की भी समझ बड़ेगी, उन्हें आसानी होगी। साथियों, मैं जब गुरुदेव के बारे में बात करता हूँ, तो एक मों से खुद को रोक नहीं पाता। पिछली वार आपके हां आया था, तब भी मैंने इसका थोड़ा सा जिक्र किया था। मैं फिर से गुरुदेव और ग क्योंकि ये हमें एक भारत, फ्रिष्ट भारत की भावना से भरता है। ये दिखाता है कि अलग-अलग भाशाओं, बोलिया, खान-पान, पहनावे वाला हमारा देश, एक दूसरे से कितना जुड़ा हुआ है। ये दिखाता है कि कैसे बिवीदताओं से भरा हमारा देश, एक है, एक दूसरे से बहुत कुछ शिक्ता रहा है। साथियों, गुरुदेव के बड़े भाई सत्तेंद्रना टेगोर जब आईसी एस में थे, तो उनकी नियूकती गुजरात में एहमदाबाद में भी हुई थे। रविनाट टेकोर जी अक्सर गुजरात आज जाते थे और उन्होंने वहाँ काफी लंबा समय भी बिताया था। एहमदाबाद में रहते हुए उन्होंने अपनी दो लोक्तुरिये बांगला कविताय बंदी ओ आमार और निरोब रजनी देखो ये दोनों रचनाय की थे। अपने प्रसित रचना शुदीत पाशान का एक हिस्सा भी उन्होंने गुजरात प्रवास के दवरानी लिखा था। इतना ही नहीं गुजरात की एक बेटी स्रीमती हटी सींग गुरुदेव के घर में भी वो बहु बनकर भी आई थी। इसके अलावा एक और तथ्या है जिस पर हमारे विमन एमपार्मेंट से जुड़े संकटोनों को अध्यान करना चाहिए। सत्यंद्रणा टेगवर जी की पत्नी ज्यानन दिनी देवी जी जब एमदाबाद में रहती थी तो उन्होंने देखा कि स्थानिये महलाएं अपने साड़ी के पलू को दाहिने कंदे पर रखती थी। अब दाए कंदे पर पलू रहता था इसलिए महलाओं को काम करने में भी कुछ दिक्कत होती थी। यह देखकर ज्यानन दिनी देवी ने आइडिया निकाला कि क्यों साड़ी के पलू को बाए कंदे पर लिया जाए। अब मुझे ठीक ठीक तो नहीं पता लेकिन कहते हैं कि बाए कंदे पर साड़ी का पलू उनी की देन है। विश्व भारती को दिये हैं। इनी समस्कारों को हमें मिलकर निरंतर मजबूत करना है। साथियों आप सब जहां भी जाएंगे, जिस भी फिल में जाएंगे, आपके परिस्थम से ही एक नए भारत का निर्मार होगा। मैं गुरुदेव की प्रंक्तियों से अपनी बात समात्र करूँगा। गुरुदेव में कहा था, औरे गुरुहो बाशी, खोल, दार खोल। लागलो जे दोल, स्थोले, जोले, मबो तोले, लागलो जे दोल, दार खोल, दार खोल। देश में नई संभावनाओं के द्वार आपका इंतजार कर रहे हैं। आप सब सफल होईए, आगे बढ़िए और देश के सपनों को पूरा करिए। इनी शुक्त कामनाओं के साथ आप सभी का एक बार बहुत-बहुत धन्यवाद और ये शताबदी वर्ष हमारी आगे की आत्रा के लिए एक मजबूत मिल का पत्थर बनें। हमें नई उचाईयों पर ले जाएं। और विश्व भारती जिन सपनों को लेकर के जन्मी थी, उनी सपनों को साकार करते हुए विश्व कल्यार के मार्क को सप्रसत्त करने के लिए भारत के कल्यार के मार्क को मजबूत करते हुए आगे बढ़े। यही मेरी आप सब से शु बेल आइकोन को दबाना मत भूले